Hello students, so let's read this question. Was the question is the area of the region bounded by the line 2x plus 6y minus 8 equal to 0 and the lines y equal to 0 and y equal to 3 is which of the following option? Okay. ठीक है तो फटाफट एक ग्राफ डायग्राम बना लेते हैं। तो सबसे पहले जो गिवन इक्वेशन ऑफ़ लाइन है उसको कंसिडर करते हैं two x plus six y minus eight equal to zero. ये इक्विवेलेंटली अगर इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करें तो x plus three y minus four equal to zero आ जाएगा हमारे पास, ये इक्वेशन ऑफ़ लाइन बन जाएगी। ओके, नाउ ये हमारी लाइन है तो इसको इसका एक रफ डायग्राम बना लेते हैं फटाफट। तो इसके दो पासिंग पॉइंट हम निकाल लेते हैं। तो पासिंग पॉइंट निकालने के लिए एक्स और वाई को आर्बिट्री वैल्यू, अगर मैं एक्स को वन रखता हूँ तो वाई की वैल्यू वन आ जाएगी। अब देखिए वन कॉमा वन सेटिस्फाई कर रहे हैं। अगर आप वाई को ज़ीरो रखते हैं तो एक्स की वैल्यू आपकी आ जाएगी फोर। तो ये दो हमारे पासिंग पॉइंट्स हैं, वन कॉमा वन और फोर कॉमा ज़ीरो। प्लॉट कर लेते हैं इनको। ये हमारी एक्स एक्सिस हो गई, ये हमारी वाई एक्सिस हो गई, ठीक है। ये हमारी तो वन कॉमा वन एक रफ डायग्राम बनाना है, वन कॉमा वन, फिर वन टू थ्री फोर, तो ये आपका आ गया हमारा लाइन, ठीक है जी। सो ये हो गया फोर कॉमा ज़ीरो, ये पॉइंट हो गया हमारा वन कॉमा वन। अच्छा, फिर इसके बाद हमारे को y equal to zero, y equal to three पे, तो ये y equal to two assume कर सकते हैं यहाँ पे, y इक्वल टू थ्री थोड़ा और, ठीक है। तो y इक्वल टू थ्री आप यहाँ पे ले ले सकते हैं। तो y equal to three line हमारी सपोज करिए ये आ गई है, एक बार रुकिए, y इक्वल टू थ्री हमारी लाइन आ गई है, y इक्वल टू थ्री, यस, ये y equal to three line ले ली हमने। Okay, y equal to zero तो आपको पता ही है एक्स एक्सिस होती है, तो ये हो गया हमारे पास। तो अगर मैं इस लाइन को थोड़ा और एक्सटेंड करूँ तो ये कुछ इस तरीके से दिखेगा हमारा। ओके, तो अब आप देखिए कि जो एरिया बाउंड होगा इन तीनों से, कौन कौन सी लाइन बोली है हमें, y equal to three, y equal to zero. तो मे बी आप इस एरिया को जो मैं शेड कर रहा हूँ इसको ले लेंगे, क्योंकि अगर कोई बाउंडेड एरिया चाहिए होगा तो ये लेंगे। बट ये गलत हो जाएगा रीज़न। क्यों हो जाएगा रीज़न गलत? क्योंकि यहाँ पे कहीं भी मेंशन नहीं है, हमें ये सिर्फ तीन ही बाउंड्रीज मेंशन है। हमारे को ये नहीं बोला है कि आपका जो वाई एक्सिस है जिसकी equation x equal to zero होती है या इक्विवेलेंटली हम वाई एक्सिस लिखे वो बोला हुआ है, तो ये नहीं मेंशन है, तो इस वजह से हमारे ये एरिया बाउंड नहीं होगा। दूसरी चीज़, यहाँ पे अगर ये एरिया नहीं है हमारा तो कौन सा एरिया बाउंड होगा? यहाँ पे एरिया इन्होंने तीनों ने मिलकर कोई एरिया बाउंड करा ही नहीं है, तीनों ने मिलकर कोई एरिया बाउंड करा ही नहीं है। क्यों नहीं करा है यहाँ पे आप देखेंगे तो दो पॉसिबिलिटीज़ आपकी ये दिख सकती है। जैसे मैं इसको डिफरेंट कलर से दिखाऊं तो एक पॉसिबिलिटी देखो, अगर आप तीनों को तीन बाउंड्री बनाई भी तो एक सपोज करिए ये बाउंड्री बन के चली गई, एक ये खुद है और ये y equal to zero वाली बाउंड्री है, ठीक है। तो अगर ये तीनों मिल गए तो ये जो एरिया है मैंने ड्रॉ कर रहा हूँ तो ये है बट ये भी इनफाइनाइट रीजन है। इसी तरह ये लेफ्ट, ये राइट साइड में बना है। अगर आप दूसरी तरफ से देखेंगे तो ये वाला रीजन भी आप बोल सकते हैं, ये वाला जो हमारा आया है ऐसे करके अगर मैं ये वाली बाउंड्री लूँ और तीसरी boundary y is equal to zero जो कि एक्स एक्सिस है, तो ये मिलके ये वाला या तो एरिया बाउंड करें। दोनों ही मतलब बाउंड नहीं कहूँगा मैं, अनबाउंडेड रीजन हमारे दोनों आ जाएंगे दोनों केस में ना, ये अगर इनको बाउंड्रीज मान के ट्रीट को, तो हमारा रीजन बिल्कुल भी बाउंडेड नहीं है, अनबाउंडेड है, तो इस केस में हमारा कोई भी आंसर नहीं है, इन्फिनाइट है एक्चुअली। सो इसलिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, option fourth, none of this is the correct option. बच्चों I hope you understood it well, best of luck.